हेलो स्टुडेंज वेलकम टू माइच चैनल मैसेल सुमिच सींग और अभी आप 10 स्टैंडर्ड में मैं आपका वेलकम करता हूं यौल आपका साइन सब्जेक्ट बहुत सारे बच्चों को साइन सब्जेक्ट में डर लगता है और ससी में जो कि आपका टॉनिंग पॉइंट है उसमें आपके मार्ग्स भी एकदम अच्छे होने चाहिए स्कोर अच्छा होना चाहिए जिसके वज़े से अपका परसेंटेज अच्छा बन जाए तो हम लोग मिलके मेहनत करेंगे डोंट वरी और लॉकडाउन का टाइम है आपको बाहर निकलना भी मना है तो आप घर है और जब हम वीडियोज का आप सुनोगे जो भी लेक्चर सुनोगे अगर आपको कोई भी डाउट आता है तो यहां पर जो इमील आइडी में ने दिया है सुमित और साइंसाइंसाइड डरे जीमेल.com इसमें आप अपनी क्वेरी बेच सकते हो और मैं आपका डाउट क्लि अपनी क्या मिन आपलाब केस्टों की आपका ड्राविटेशन आपका डाउट गाज चिक्उर आपका डिपोर बेचंट का मतलब क्या है वेट व गाजं आपके नंव ग्ताछ्टों kinda Gravitation is a natural phenomena by which all things with mass or energy including planets, star, galaxies and even light have brought towards or gravitate towards one another. याने कि यह जितने भी planets है, stars है, यह गैलक्जी सब एक दूसरे से आकर्शित होते हैं. यह जैसे कि for example आप देख सकते हो, यह हमारा जो अर्थ है, वो गोल-गोल गूमता है. यह सब्सक्राइब करते हैं, वो क्यों रिवाल करते हैं? वो क्यों रिवाल करते हैं? विकास अप ग given on earth, gravity gives weight to physical objects and the moon's gravity causes the ocean tide. अब इन्होंने दो example दिया है, अर्थ में आप कोई भी physical object देख लो, yes, उसको कुछ ना तो कुछ, हलकी चीज़ भी रेगी तो उसका वजन ग्रैम में रहेगा, right? उसका weight ग्रैम में रहेगा, तो उसको weight कहां से मिलता है? because of the gravity present on the earth. अगर वो ही हम लोग moon's की gravity को हम लोग कैसे पेचानेंगे? अभी आपको पता है, ocean में tides आता है, high tide, low tide, yes, तो tide किसकी वज़े से आता है? moon's gravity की वज़े से, okay? I hope you have understood. So, now what we have seen, we have seen what is gravity and what is gravitation, okay? okay, so now you have heard the story of Sir Isaac Newton, okay? So, he was the, he has discovered, yes, what he has discovered? The gravitation. So, one day he was sitting under the tree and when apple fall down, yes, so he was thinking that why the apple falls down only and why it's not falling upwards, okay? तो यही उनकी जो सोच थी, जिसने उनको scientist बनाया और उनने gravitation को खोज निकाला, okay? So, now let's see, the phenomenon of gravitation was discovered by Sir Isaac Newton, जो अभी apple tree के निचे बैठे आपको दिखर होंगे, right? As the story goes, he discovered the force by seeing an apple fall from a tree on the ground. इसी के साथ, gravitation के साथ, और क्या मालूम पटे हैं, हमको उनने force को भी discover किया था, right? अब अब अब्यूस सी बात है, जब apple निचे गिर है, तो कोई तो force होगा, जिसकी वज़े से वो निचे गिर रहा है, right? And he wondered why all apples fall vertically downward and not at angle to the vertical, ठीक है, अब उनने क्या सोचा कि apple नीचे क्यों गिर रहा है, ठीक है, और बाकी कोई angle में क्यों नहीं जा रहा है, सीधा नीचे ही गिर रहा है हो, and why do they not fly off in the horizontal direction, और इधर उधर वो क्यों उड़के नहीं जा रहा है, अभी बहुत सोचने के बाद उनने conclusion भी निकाला, अब इससी बाते, यह देखवा भी, यह सोच रहे, आप देखे रहो इस picture में, Sir, Itak Newton सोच रहे कुछ, और यह बहुत सोचने के बाद उनने conclusion निकाला, so let's see what was the conclusion, okay, so after much thought, he came to the conclusion that the earth must be attracting the apple towards itself, and this attractive force must be directed towards the center of the earth, ठीक है, उनका conclusion क्या निकला, कि जो earth है, वो attract कर रहा है, ठीक है, किसको, apple को अपनी तरफ, ठीक है, और लेकिन वो attract कैसे करेगा, force की मदद से, ठीक है, तो force की मदद से हो क्या कर रहता, apple को attract कर रहता, और कहा कर रहता, towards center of the earth, and the direction from the apple on the tree to the center of the earth is the vertical direction at the position of the apple, and thus the apple falls, vertically, downward, अब इन्योंने क्या बोला, कि जो apple उपर से तूटके गिर रहा था, ठीक है, जब वो गिर रहा था, उसका position कैसा था, earth से, vertical था, vertical means straight था, और इसलिए जब apple नीचे गिरा, ठीक है, वो सीधा नीचे ही गिर रहा था, और वो horizontally इदर उदर नहीं गिरा, ठीक है, तो इतना simple conclusion, उन्होंने निकाला, yes, और आपको पता है, हम लोग science भी complex चीजों को simple करने के लिए ही पढ़ते हैं, understood, चलो देखते आगे, एक और example है, मैंने बनाया, I think यह textbook में नहीं है, ओके, a boy, he is throwing a ball, yes, and at a certain height, the ball is going, okay, and after certain height, the ball again falls down, is a dotted line है, yes, यह क्या दिखा रहा है, कि आपका बॉल नीचे की तरफ आ रहा है, yes, तो आपका बॉल क्या हो रहा है, नीचे की तरफ आ रहा है, वापस, तो आपको एक give reason में question आ सकता है, yes, give reason में क्या question आ सकता है, आपको, कि why the ball, why the ball falls vertically downward, तो इक give reason में आ सकता है, आपको, the answer is very simple, when the boy throws ball in the air, the ball goes upwards at a certain height and come back downwards, जो हमने देखा वोही बोला हमने, yes, कि बॉल एक certain height पे जा रहा है, उपर की तरफ और फिर बाद में नीचे की तरफ आ रहा है, अब यह क्यूँ है, conclusion आपको बाताना है, वोही आपका answer है, okay, we can conclude that the earth must be attracting the ball towards itself and this attractive force must be directed towards the center of the earth. जो हमारे sir, इसे एक mutant sir ने हमको बोला था, वोही हमने भी लिखा है, yes or not, yes, and the direction of the ball to the center of the earth is a vertical direction at the position of the height and thus the ball falls vertically downwards, यह आपका final conclusion है, अभी इसमें के final conclusion में आपने क्या बोला, कि जो बाल का direction था, जब वो उपर जा रहा था, तो वो जो एक certain height पर जाने के पाद, जो position था, जो height थी, ठीके, वो कैसा था, नीचे की तरफ कैसा था, वो वर्टीकल था, ठीके, तो जब बॉल आपका नीचे ही गिरेगा हो, horizontally इदर किदर जाएगा नहीं आपका, और जो force लगाया गया था, लड़के के हाथ से, वो अगर आपको समझ में आया होगा, if you have understood, please subscribe the channel, it was the first lecture, and if you want that the further lessons, notifications should come to you, तो आपको चैनल सब्सक्राइब करना पड़ेगा, ओके, चैनल सब्सक्राइब करो, आपको आगे के जो lectures है, आपको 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 आपको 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 पड़ाई होते रहेगी, और आपको पूरा साल में ट्राइ करूंगा कि एगदम इजी से इजी आपको समझा सको, और I will try to give the notes also, provide the notes also, okay, so all the best for your future, thank you so much, and if you have any query, please, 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 ask your doubt by sending the mail, okay, thank you so much.